जब मैं प्रेगनेंट हुई तो मेरे पती का रंग पीला पड़ गया, फोरन उसी रात वो मुझे गाउं से दूर एक दूसरे सहर में ले गया और भोला पुरे नौ मेने तक तुमको यही रहना है और जब आखरी दिन मुझे दर्द शुरू हुआ फोरन एक और रहत आई और म मेरा पती रोता हुआ अंदर आया और बोला बच्चा तो तुम्हारा मुर्धा पैदा हुआ था, मुझे बहुत अजीब लगा, यह दूसरी बार जब मैं प्रेगनेंट हुई तो पती को कुछ नहीं बताया और चुपके से घर से भाग गई, एक दिन डॉक्टर से चेक परवाई तो वल्ट्राशाउंड करती हुई चीक पड़ी और थोड़ी ही दिर बाद डॉक्टर की पूरी टीम ने मुझे जंजीर से बांग दिया और बोले कि तुम्हारे पेट में तो मैं साधी की रात में घुंगा तोड़ कर बैठी हुई थी, अपने पती का इंतजार क रही थी, तभी दर्वाजा खुला और मेरा पती कमरे में आया, उसके पैर मेरी तरफ बढ़ रहे थे, तभी वो आकर रुग गया, मैं सोच रही थी कि वो मुझे कोई बादचित करेगा, मगर वो कुछ नहीं बोला, मुझे बड़ा अजीब लगा, तब मैंने अपना घुं अज़ा दुबारा खुला और मेरा पती कमरे में आ गया, उसकी नजर जैसे मुझे पर पड़ी, जल्दी से मेरे पास आया और बोला, क्या बाते रीतू, तुम इतनी घबराई हुई क्यों लग रही हो, मैं भूली थोड़ी दिर पहले ही कमरे में कोई आया था, जैसे मैंने खुंगट उठा कर देखा तो कमरा खाली था, महेस यानी के मेरा पती बड़े परिसान हो गया, कुछ दिर तो वो कुछ भी नहीं बोला, फिर हसने लगा, और बोला रीतू पहले भी कमरे में में ही आया था, तुम्हारे पास बैठते ही याद आया कि मुझ दिखाए कि भारी लग रही हो, तभी मैंने भी मुश्कुरा दिया, थोड़े टाइम बाद मने शुटकर वासरूम चला गया, जब वो आपस लोटकर आया तो, बोला रीतू मैं ठका हुआ हूँ, सोना चाहता हूँ, तुम भी ये भारी लेंगा बदल कर आराम कर लो, मैंने हां में सर हि मिला दिया, सुबह हुई, तो मैं कमरे से बाहर निकल कर घर की आनद ले रही थी, मेरी और महस की अरेंज मेरी जुई थी, हम दोनों एक दूसरे को नहीं जानते थे, और ना ही हमारा आपस में कोई रिस्ता था, ममी ने बस मुझे इतना कहा था कि, रितू तुम बहुत खु मिला है, जो बहुत अच्छा इंसान है, और सबसे बड़ी बात यह है कि उसके आगे पीछे कोई भी नहीं है, उसके माता पिता इस दुनिया से जा चुके हैं, भाई बहन कोई भी नहीं है, वो अकेला ही हर चीज का मालिक है, तब मैं बोली, ममे मेरे पती का कोई रिस्तेद नहीं है, तो फिर वो किसके कहने में आकर तुमसे लड़ाई जगडा करेगा, बलकि पूरी दुनिया में उसका तुमसे एक अच्छा रिस्ता होगा, बस मेरी बेटी, तुम अपने पती की बात मानती रहोगी, तो भगवान के कर्म से कुछ भी गलत नहीं होगा, मुझे ममी की बात समझ में आ गई थी, इसलिए मैंने महेश से रिष्टे के लिए हा कह दी थी, और आज मैं उसकी बीबी बन गई, उसके घर की मालकिन बन गई थी, मैं घर की एक एक चीज़ को बड़ी प्यार से चूँ कर देख रही थी, हमारा घर छोटा सा था, मगर बहुत ही के वहां क्या पड़ा है। मैं जैसे ही कमरे में जाने लगी, अचानक किसी ने मेरा हाथ पकड़कर खीचा, मेरा उपर का सास ऊपर और नीचे का सास नीचे रह गया था, मैंने जल्दी से पीछे मुर्ड कर देखा तो, पीछे महस ख़ड़ा था, जिसके चेहरे पर गुसा ह गुस्टा था। महस बोला तितु तुम यहां क्या कर रही हो। मैं सर्मा कर बोली अपना घर देख रही हूँ, हर चीज को महसूस कर रही हूँ। मुझे आपकी घर की मालकिन बनकर बहुत अच्छा लग रहा है। महस के चेहरे पर गुस्टा था। वो बोला तितु पूरा घ पिर आपके घर में बना एक कमरा आपका क्यों नहीं है, महस बोला, यह मैंने कुछ साल पहले किसी और को रहने के लिए दिया था, उसका सामान इसमें पड़ा है, वो अभी तक लोट कर वापस नहीं आया, जब आएगा तब मैं उसे कह दूँगा कि अपना सामान उठा कर ले जाओ, फिर तुम इस कमरे के मालकिन बन जाना, मुझे बहुत आश्चरी हुआ था, मैं बोली, ऐसा भी कौन था, जिसके लिए आपने ये कमरा अभी तक बंद करके रखा है, यह सुनते ही महस का गुसा सातमें आसमान पर चड़ गया, और बोला, बस बस जादा सवाल मत करो मुझे जादा बोलने वारी लड़कियां अच्छी नहीं लगती, चलो आज के बाद यहां मताना, मैं तो अपना बना हुआ मूह लेकर रह गई थी, भला ये क्या बात हुई, कि जादा बोलने वारी लड़कियां पसंद नहीं है, लड़किया तो हमेशा ही बहुत जादा ब मैं बोली, अरे महेश, आपने नास्ता बाहर से क्यों मंगवाया, अब तो आपकी बीबी घर आ गई है ना, अब आपको कोई भी चीज बाहर से मंगवाने की जरुरत नहीं है, महेश ने बोला, आज़ो नास्ता कर लो, हम दोनों ने मिलकर चुप चुप से नास्ता किया, मै महेश से नजरे चुरा चुरा कर उसे बार बार देख रही थी, महेश बहुत खुप सूरत था, इतना खुप सूरत की, अगर उसके चेहरे को देखती रहूं तो दिल ना भरे, महेश नजरे जुका कर नास्ता कर रहा था, जबकि मैं उसकी लंबी घनी पलकों को देखती रह गई थी, तभी मेरा पती महस बोला, तो मुझे बाद में देख लेना, पहले नास्ता कर लो, मैं तो एकदम से हरवड़ा गई थी, मेरी चोरी जो पकड़ी गई थी, मुझे तो इस बात की हैरत थी की, महस को कैसे पता चल गया, कि मैं उसे देख रही हूं, नास्ता करने के बा महस सारे बरतन उठा कर किचन में ले गया, और धोकर भी रखाया था, मैं बहुत खुश थी, महस बहुत अच्छा इंसान था, बस मुझे उसके कम बोलने वाली आदस से थोड़ी सी परेसानी थी, खेर, इसका हल भी मैंने सोचा था, कि मैं धीरे धीरे उसे अपने रंग में रंगलूंगी, बस ऐसे ही खुशी खुशी दिन गुजर रहे थे, कुछी महने बाद में पेट से हो गई थी, मैं बहुत खुश थी, मुझे लगा कि जब एक खबर में महस को सुनाओंगी, तो वो भी बहुत जादा खुश होगा, इसलिए मैंने साम को जैसे ही वो घर आया मैं जल्दी से उसके पास गई और बोली, मैं ऐसा बाप बनने वाले हो, मेरी बास सुनकर मेरे पती का चेहरा लाल हो गया था, वो मुझे फटी फटी निगाहों से देख रहा था, फिर बोला, बधाई होरी तू, तुमने तो बहुत अच्छी खबर सुनाई है, जबकि मैं अच्छी तरह समझ रही थी, कि उसे मेरी बास सुनकर बिल्कुल भी खुसी नहीं हुई है, मैं चुप करके अपने कमरे में चली गई, मेरे आखों से आसु बह रहे थे, थोड़ी दिर बाद ही महस कमरे में आ गया, और बोला, क्या बात तेरी तू, यूँ बच्चों की तर सबसे परिशानी है, मैं जिस ओफिस में काम करता हूँ, वो दिवाली के वज़े से छुटी जा रहे हैं, बोस ने आज ये खबर सुनाई है कि सभी वर्कस को छुटी नहीं मिलेगी, कहर हम दोनों ने मिलकर खाना खाया, महस बोले, आज खाने के बाद कौफी पीने का दिल क मैं जल्दी से उठी और बोली, मैं अभी बना कर लाती हूँ, तभी महस ने मेरा हाथ थाम कर मुझे बिठा दिया, और बोले, नई नई, तुम यहीं पर बैठो, आज मैं तुम्हें अपने हाथों से कौफी बना कर पिलाऊंगा, मैं मुश्कुराने लगी थी, महस उठकर क इचन में चले गए, तो मैं अपने बातों में खो गई थी, थोड़ी देर बाद ही महस कौफी लेकर आए, तो हम बाते करते करते कौफी पीने लगे, मुझे नीद आ गई, तो मैं सोने के लिए चली गई, जबकि महस टीवी पर खबरे देख रहे थे, मैं ऐसी गहरी नीद पहले कभी नहीं सोई थी, क्योंकि प्रेगनेसी की वज़े से मुझे रात में उठकर वासरूम जाना पड़ता था, सुबह चार बज़े के करीम मेरी आग खुली तो मैं जल्दी से उठी और वासरूम चली गई, जब मैं वापस आई तो मुझे महस का चेहरा नजर नहीं आ लाती हूँ, मैं जब कमरे से बाहर निकली, तो लॉंज भी खाली पड़ा था, टीबी भी बंद था, मैं बहुत परिसान हो गई, कि आखिर में इस इतने रात को मुझे कुछ बताए भी ना कहा जा सकते हैं, मैं सहन से निकली तो ओ भी खाली था, मेरा दिल घबराने लगा तब ही मेरी नजर घर के लाश्ट वाले कमरे पे आती रोसनी पर पड़ी, मुझे अजीब सी खुसी हुई थी, कि साथ महस का किरायदार वापस आ गया है, जिसका सामान कुछ सालों से इसी कमरे में पड़ा था, मैं जल्दे जल्दी घर के पीछे जाने लगी, मैं कमरे के ब अधेरा हो गया, और महस बाहर निकल लाया, वो मुझे देखकर बहुत घुसे में आ गया था, उसने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे घसीरता हुआ सहन में ले गया, और बोला रितू, तुम्हें मैंने मना किया था ना, फिर तुमने मेरी बात क्यों नहीं सुनी, तुम वहां से आती रोसनी देखी तो सोचा कि आपका किरायदार वापस आ गया है, इसलिए यहां आ पहुची, महस मुझे कमरे में ले आया और बोला रितू अपने हक को पहचानो, वो कमरा तुम्हारे हक में नहीं आता है, तुम इस बात को समझ क्यों नहीं लेती, उस दिन के बाद मै मैंने कभी उस कमरे के बारे में सोचा भी नहीं था, दिन गुजरते गए और मेरी डिलिबरी का समय नजदी का पहुचा, सुबह से ही मेरी तब्यत खराब थी, इसलिए मैंने महस को घर में रोक रखा था, कि किसी भी समय अस्पताल जाने की जरुरत पढ़ सकती है, दोपर म मैं आराम करने के लिए लेटी, तो मेरी तब्यत खराब होने लगी, मैं जल्दी से बोली महस गाड़ी निकाले, मेरी तब्यत भिगड रही है, महस उसी टाइम कमरे से बाहर निकल गया, और मैं दर्द से तड़पने लगी, मैं सोच रही थी, कि महस कमरे में कब आएगा, अगर उसे तो बाहर निकले हुए बहुत देर हो चुकी थी, वो अभी तक नहीं आया था, मेरी आखों के आगे अंधेरा चाने लगा, तब ही महस एक औरत के साथ कमरे में आया, वो बोला रितु ये बहुत समझदार दाई हैं, तम्हारा डिलिबरी यही करेंगी, मैं हैरान के हवाले करके, खुद बाहर निकल गया था, दाई मुझ पर जोर आज माईस करने लगी, और तकरीबन तीन घंटे के बाद, मेरे कानों में बच्चे की रोने की आवाज पड़ी थी, मैंने दिल से भगवान का धन्यवात किया, और आखे बंद कर ली, मुझे पता ही नहीं जला कि मैं कब नेंद की गहरी वादियों में खो गई थी, जब मेरी आख खुली तो मैंने अपने बच्चे को देखी, वो वहाँ नहीं था, मैंने महस को आवाज दी, तो उसने उठकर कमरे में बलब जलाए, और उसकी आखे खुन जैसी लाल थी, मैं बोली महस मेरा को पैदा किया था, मैं हैराने से महस के तरब देखी और बोली, मैंने अपने बच्चे की रोने की आवाज अपने कानों से सुनी थी, महस बोला तुम तो बिहोस हो गई थी, नीद में सुनी होगी आवाज, कास मैं भी तुम्हारी तरह एतनी सुकून और गहरी नीज सो पात मैं चीखने चिलाने लगी और बोली, महस मुझे मेरा बच्चा वापस ला दो, मेरा बच्चा कहा है, महस की बात सुनकर तो मुझ पर जमीन और आसमान गिर पड़े थे, वो बोला मैंने तो अपने बच्चे को कल मिट्टी में दबा दिया, मैं बोली कल, एक या मतलम महस, त तो मुझ पर बहुत बड़ा जुलम किये हो, अब मेरा दिल तूट चुका था, उसका चेहरा देखने को भी दिल नहीं कर रहा था, कुछ महिने गुजनने के बाद मैं फिर से प्रेंगनेंट हो गई, जबकि अब तो मेरी ख्वाहिस भी नहीं थी, एक दिन मैं सहायन में बै चला है कि तुम पेट से हो, मैं यही प्रातना करती हूँ कि भगवान इस बार तुमको और महस को जिन्दा बच्चा दे दे, पिछली बीबी ने भी दो बच्चे पैदा किये हैं, मगर दोनों मरे हुए थे, जबकि उसकी बीबी रो रोकर कहती थी कि महस मैंने जिन्दा उटने लगा था, मैं पूछी आंटी महस पहले से साधी सुधा है, वो आंटी एकदम से परेशान हो गई, वो बोली बेटी क्या तुम्हें ये बात पता नहीं था, मैं चुपचा पांटी को देखती रह गई, वो बेचारी बहुत सरमिंदा हो गई और बोली फिकर ना करो, उसकी बीबी को तो महस तलाक दे चुका है, अब तो वो सिर्फ तुम्हारा है, मेरी पडोसन जैसे ही घर से निकली, मैंने अपने दो कपड़े बैग में डाले और घर से निकल गई, मैं जानती थी कि महस की पहली पतनी सच कह रही होगी, क्योंकि मैंने भी तो अपने बच् जाता और मेरे माता पिता मुझे उसके साल जबर जस्ती घर भेज देते, मैं अपनी एक दोस्त के घर आ गई थी, वो बहुत अच्छी थी, उसके घर में बस वो और उसकी मम्मी रहती थी, मेरी दोस्त नर्च की जॉब करती थी, और उसके घर में आंटी अकेले रहती थी, डॉक्टर ने अल्टर शौन किया, तो अचानक से चीक पड़ी थी, डॉक्टर ने मुझे कुर्सी पर बैठने को कहा और खुद बाहा निकल गई, मैं और आंटी हका बक्का से होकर उस नर्स को देख रहे थे, थोड़ी देर बाद वो डॉक्टर अपनी नर्स के साथ कमरे म वापस आई, उसने मुझे बेट पर लेटा कर जंजीरों से बान दिया था, मैं तो डर से थर-थर कापने लगी थी, आंटी ये सब देखकर गुस्से में आ गई थी, डॉक्टर को गुस्सा होकर बोली, ये क्या बत्तमीजी लगा रखी है, तुम डॉक्टर हो या जानवर, खोलो मेरी बेटी की जंजीरे, नहीं तो मैं पुलिस को बुला लूँगी, डॉक्टर बोली, आंटी आप फिकर क्यों कर रही है, ये सब हम आपके बेटी की सही के लिए ही तो कर रहे हैं, ये देखिए, इसके पेट में आधा इंसान का बच्चा है, और आधा जानवर का ब आँटी आप आबर्शन के कागज पर साइन कर दे, आँटी भोली, आप मेरे बच्ची को छोड़ दे, अभी और इसी समय, मैं पता करती हूँ कि क्या बात है, वो आँटी मुझे अस्पताल से बड़ी मुश्किल से बाहर निकलवा कर लाई थी, मैंने आँटी से कहा कि, मैं अपने पती के घर जाना चाहती हूँ, वो ही बताएगा कि आखिर क्या बात है, हम दोनों घर चले गए थे, घर खाली पड़ा था, मैं आँटी को घर के पीछे ले गई, मेरी हैरत का इंतहा न रही, वो कमरा खुला हुआ था, महस भी वही पर बैठा हुआ था, मैं कमरे में गई, महस मुझे देखकर बहुत डर गया था, मैं बोली मेरे पेट में पलने वाला बच्चा आधा इंसान है और आधा जानवर, इसकी पीछे क्या राज है, मुझे वो तुमसे जानना है, महस रोने लगा और बोला, रितु मैं एक बहुत बुरा इंसान हूँ, मैं अपनी जवानी की दिनों में बहुत बड़ा पाप कर बैठा था, हमारे घर में एक औरत काम करने आती थी, कभी कभी उसके साथ उसकी जवान बेटी भी आती थी, वो बहुत खुश सूरत थी, मैं उस पर फिदा हो गया, मैंने उससे कहा कि मैं तुमसे साधी करना चाहता हूँ, वो लेकिन मैंने साप साप इनकार कर दिया, तब उसने मेरे ममी पापा को मेरी बात बता दी थी, तब मैंने सबके सामने उसके मूँ पर थपड़ भी मारा था, मैं बोला इस दुनिया में मेरे लिए तुम ही रह गई थी, मैं तो जूता भी ब्रैंड का पहनता हूँ, फिर तु मैं और ममी बहुत परिसान थे, एक बाबा के पास गय तो वो बोले महस्तुम पर तुम्हारी किसी महबूबा ने काला जादू किया है, एक काला जादू बहुत जादा भारी है, एक कई कई महने चिल्ले काट कर किया गया है, ताकि तुम्हारा आधा बच्चा जानवर हो, मै तुम्हारे लिए कोई उपाय देता हूँ मैं बहुत जादा डर गया था और फिर वही हुआ जिसका डर था वो बाबा अभी जादू करी रहे थे कि वो बाबा भी मर गये मुझे मालूम पड़ गया था कि वो सैतानी ताकत का मुकावला नहीं कर पाए मेरे दो बच्चे ऐसे ही पैदा हुए थे मैंने अपने पत्नी से कहा कि तुम बच्चे मृत जन्मती हो उसे मेरी बाब का भरोसा नहीं था इसलिए मुझे तलाक लेकर चली गई इस कहानी के साथ साल बाद मैंने तुमसे बिबाह की इस भरोसा पर कि क्या पता वो जादू कमजोर पड़ गया हो मगर ऐसा नहीं हुआ तुमने बच्चा जिन्दा ही पैदा किया था मगर फिर वो मर गया मैं अजीम नजरों से महस को देखती रही मैंने उसे डिबोस को कहा तो उसने मुझे डिबोस दे दिया कुछ तिन बाद मैंने उस बच्चे को जनम दिया था वो थोड़ी देरी जिन्दा रहा और फिर मर गया उस बच्चे के साथ मैं भी अंदर से मर गई थी मैं अपने ममी पापा के घर वापिस चली गई तो उन्होंने मुझे बोस समझ कर सर से उतानने की कोशिस नहीं की थी बलकि मुझे बहुत खुसी-खुसी अपने घर में रख लिया था मैं ये खुसाल जिंदगी गुजार रही हूँ मगर मेरे दिल से वो दुख और खौप नहीं जाता है तो दोस्तों कसी लगी ये कहानी कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा फिर मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना ख्यार रखना